असलाम लेकुम माई यूटी फैमली उमीद करती हूँ कि आप सबी लोग खैरिये से होंगे और हम भी अलाम दिलिल्ला बहुत अच्छे से तो चलिए आज बनाते हैं कोलकाता की बैस्ट इस टाथ मीन्स मतन रिजाला जो की बहुत ही लोगों को यहां पसंद देगी डिश और इसको ढबा सबना तरएक से बना था आ ये देखें कि मतन लिजाले मैंने यह पर आदा के जी मैंने मुट लिया है और प्लीस मटन आप लोग थोड़्शा फैट वाला मटन लीजिए का तो इस से ती ज जहादा बढ जाता है यह देखे मैंने मतर लिया हैं पर इसमें मैंने आराउंड टू टीपर स्पून पूरा मेने जिंजर गालिक का पेज जाला है यह देखे मैंने वन टीपल स्पून बटर डाला है इसमें तब ग्रेवी रेडी हो जाएगा तब एक और बार नमक टेस्ट कर लीगा उस तरम आपकाम ज्यादा कर सकते नमक वन पीस्पून मैंने ये गोल मिर्च का पाउडर डाला है मैंने 5-6 हरी मिर्चो को ग्राइंड कर लिया था उसका एक फेस्ट की तरह और वो मैंने इसमें डाल लिया क्योंकि इसमें हम लोग रैचली पाउडर ने डालेंगे ये वाइट ग्रेवी रहेगा इसी विलिए मैंने हरी मिर्चो को यूज कर आ है और यहाँ पर एक कटोड़ी मैंने दही डालिए इन सभी को अच्छे से आप मिला के इसको तकरीवन मैंने 2 खंटिक लिए माइनेरेट करके रग देता फ्रिज में अगर आप हो सके तो रात को आप लोग इसको माइनेरेट करके रग दीजे फ्रिज में ओवर नाइट तो और अच्छे से जादा मसाला अंदर तक जाएगा तो जब तक ये इसको फ्रिज में रखते हैं चलिए इसके बाकी के मसाले प्रेपरिशन कर लेते हैं तो में ये पूरा जो घ्रेवी जो भने गा ये बटर मैं इसटी की उसकर रही हूँ जाफ यहाँ पर मैने देखे की दू मीरियम साईज की अन्यन को बटा हैं और यहां पर मैने 4-5 मैने सुखी लार मिच्छे नीए, 2-3 मैने दाल चनी के तुकरे नीए है और 1 टीस्पून मैने साबद गोल मिर्च लिया है यहां मैने 2 मीडियम साइज अनियन का पेस्ट बना के रखा था और यहां पर मैने एक कटोड़ी काजू भिगो के रखे थे और 3 टीस्पून मैने पोस्तो जातनी मतलब खसकस जो बोलते हैं भिगो के रखा था इन दोनों को फिर मिला के मैने एक पेस्ट बना लिया है चलिए आये बनाते हैं ग्रेवी इसकी मैने यहां पर कडाई अलोड़ी ग्यास पुछड़ा दी थी मैने यहां पर धोरा सा घी और बटर दोनों मिला के डाला है चलिए इसमें सौटे कर लेते हैं गरम मसाले यह सूखी लार मिर्चे दाल चिनिया और जो मैने गोल मिर अच् जब अच्छे से भुण जाएगा तो अब लगभग मेरा दो घंटे से जादा हो गयाता मतन को रखे वे फिर्च पे मैने इसको निकाल के अब इसमें मैं डाल दोंगी देखिए अच्छा इसको मतन को डालने के बाद भी इसको अच्छे से ये भुनाही होगा इसको कि समें जिंजर गालिक का पेस्ट है मतलब और मतन है तो मतन की भी खलकी सी महग होती है तो इन सब को अच्छे मैं फिर इसको दस पन नमेर के लिए स्लो फ्लेम पर रख दूँगी सो देखिए आगे का प्रिसेडियर देखिए किस तरीके से इसको मैं बुनाई कर रही हूं और हम मटन पानी छोड़ता है प्ली जादा पानी मट डालिएगा देखिए माशयल्ला से अलमोस मेरा मटन हो चुका है बस इसको मैंने वापस से कडाई में डाल दिया था और जो काजू का पोस्तो का जो पेस बनाया था वो भी मैं इसमें डाल दूँगी डालने के बाद में इसको अच्छे से भुनेंगे जब तक तेल उपर आ जाएगा यहां मैंने वन टीजपून करण मसाला का पाउडर और चीनी वन टीजपून मैंने ली है इसको मैं डाल दूँगी इसमें यहांब आहां और एक बार बहुत लोग क्या करते हैं जब हम अरकिये प्याजी है काच के डाली है रखी है वो जब मैं फ्राय करोंगी बहुत लोग सूखी रामिर जब अचरे करके भंगार की तर उपर से डालते हैं ऐसा मत करेगा क्योंकि हम लोग ऑलरडी इसमें रेचली पाउडर नहीं डाल रहे हैं अगर हम लोग स्टार्टिंग में ही सौटे कर लेता है तो उसका फ्लेवर सब इसमें चले जाएंगे, सो बेटर यही रहेगा, अच्छा केसर को मैंने भिगो के रखा था दूद में, सो वो भी मैंने डाल दिया है, दूसरी दरफ मैंने कराई चडा दी थी, इसमें बटर और गी डाल दिया था, और जो अनियन्स मैंने रिंग्स करक अनियुक के रखी थी, इसको मैं इसमें डाल दोगी और इसको सौटे कर लोगी, यह जादर लाल नहीं होगे, बस हलका सा बिल जाए करके यह पूरा मैं उसमें पलट दूगी, जो मतन का रिजाला क्राई में है, और इसमें पूरा डाल दूगी, अच्छा थिक ग्रेवी है, अब हम लोग कोई भी बनाते हैं जिसमें पोस्तों यूज करते हैं काजू के साथ मिक्स्चर तो वो क्या होता है ना वो ग्रीवी बहुत जादा बंते थेक हो जाती है तो इसकी कंसिस्टेंसी को थोड़ा सम पतला करेंगे और देखिए अब मेरा यह अन्यन इसी तरीके से मैं ज्यादा फ्राइड नहीं करें इसमें डाल दोगी अभी भी घ्रेवी थिक है तो बस इसमें मैं एक और चीज में डालोंगी वहें मखाने उसको भी हलका सा बटर में स के दिखाती हो कि मेरा मतन रिजाला कैसा बना माशाला से बहुत ही बहुत ही जादा मज़ेदार बनाता और सब घरवालों को बहुत ही पसंद आया है तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीस मुझे लाइक शेर सब्सक्राइब करना मत भूलिए प्लीस कमेंट बॉक्स में बताई है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है और बेल आइकन को प्रेस कर दिजेगा अलाहाफिज